खबरों में बने रहनी के लिए बेल आइकॉन दबाईए और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीजिए आए तुल्जा भवाने और छत्रपति सिवाजे महाराजाना माजा सास्तांग दंडवर सातारा के प्राक्रमी भूमी प्रमुजे पहले भी कई बार आने का सौभागी मिला है और इसलिए सातारा के सत्कार से मैं हमेशा परिचित रहा हूँ आज जिस प्रकार आप यहां भारी संख्या में मुझे और मेरे तमाम साथियों को आशिरवात देने के पहुंचे हैं इसके लिए मैं आप सबको नमन करता हूँ आपका उच्छा आपका जोश दिपश के होश उड़ा रहा है जब उदेन राजे जी बोल रहे थे मेरा मन करता था सुनता ही रहू सुनता ही रहू सुनता ही रहू एक एक शब्द दिल की गहराई से निकल रहा था भाईयर बहनो सातारा संतों की भूमी है समाज को देश को दिशा देने वाले नेत्रुत्व की भूमी है बीर संभाजी, बीर साहुजी, समर्त रामदा स्वामी, रामशासी प्रभुणे, स्रिमन प्रतापसी, सावित्रिवाई फुले, क्रांतीसी नाना पाटिल जैसे अतुल्या, अतुल्या सामाजी और आध्यात्मिक नेत्रुत्वा इसी धर्ती से निकले है और यश्वंत राव चवान जी जैसा विजनरी राज नेता भी सातारा ने देश को दिया है मेरे लिए तो सतारा एक प्रकार से गुरु भूमी भी है उद्रें राजे जी ने बड़ा आधर पुर्वक उस बात का उलेक किया और आज मैं जो किज भी कर पा रहा हूं जिन समस्कारों मैं पला बढ़ा हूं जिन से मैंने सिक्षा दिख्षा पाई है बे सतारा का खटाव गाउं के लक्ष्वन राव जी नामदार जिन को हम लोग गुजरात में वकिल साब कहा करते थे उनकी ये जन्मस्थली है और उनकी सिक्षा दिख्षा यहीं हुई थी बाद में वकिल गुजरात आए और मेरे जैसे की शिक्षा दिख्षा की जिमेवरी उन्होंने सबाली और इसलिए मेरे लिए गुरु भूमी भी है यही कारण है कि सातारा की यात्रा मेरे लिए तीथ यात्रा के भी समान है भाई और भेनों यह गवरों पुन इतिहास की घट्नाओं को स्मरन करने का रोमांज कारी अनुभव है आज भी शयादरी परवत संखला के पीछे से जब सूरज निकलता है तो लगता है कि हाथ में केसरी द्वज लहराते हुए छत्रपती सिवाज महाराज चले आ रहे हैं यही वह पवित्र भूमिया है जहां सिवाज महाराज मा भवानी के मंदिर के दर्शन किया करते हैं भाई और भेनों आज तक भारतिय जनता पार्टी के पास सिरफ सिवाजी महाराज के संसकार थे और अब हमारे पास सिवाजी महाराज के संसकार के साथ साथ उनका पुरा परिवार भी हमारे साथ है संसकार और परिवार का यह संगम वीर सिवाजी के सपनों का महराश्र उनके सपनों का अखन हिंदुस्तान एक ता अभेद्यता एक भारत स्रेश्च भारत इन सपनों का भारत बनाने में हमें एक नई ताकत मिलेगी नई उर्जा मिलेगी एक नया संबल मिलेगा भाई जो बाई और बहनों बीते पांच वर्सों से महा यूती की सरकार ने केंद्र में भी और महराश्र में भी सिवाजी महराज के संस्कारों के अनुसारी काम करने का पूरा प्रयास किया है राश्र रक्षा और राश्रवाद को हमने प्रांथ्विक्ता दी है भारत भूमी पर बूरी नजर रखने वालों को मुह तोड़ जवाब दिया जाएगा सिवाजी महराज ने राश्र रक्षा के लिए ससक्त सेना को प्रांथ्विक्ता दी उस कान में भी उन्होंने एक ससक्त नव सेना का निर्मार किया था बीते पांच बर्सों में हमारी सरकार ने भारत की सेना को दुनिया की ताकतवर सेनाओं की प्रंक्ती में लाकर के उस्त्रेणी में खड़ा कर दिया है जल हो ठल हो नभ हो या अंतरीक्षो हो एक के बाद एक आधुनेक अस्त्र सस्त्र आज भारतिय सेना का एक अतूट हिस्सा बन रहा है राष्ट रख्षा के लिए राष्ट के एकी करण के लिए महायूती की सरकार ने ऐसे फैसले लिये हैं जिनको लेने की हिमाट पहले नहीं दिखाई देती थी लेकिन दुर्भाग्य की बात ये है का जहां महाराष्ट में जो हमारे विरोध में खड़े हैं उन्होंने राष्ट रख्षा के लिए उठाए गए हर कदम का विरोध किया भाई और बहनों सातारा ने महाराष्ट के लिए अनेक शुरुवीद दिये यहां के अब सिंगे मिलिटरी गांटो जैसे राष्ट रख्षा के लिए ही समर्पीत है बहां के घर घर से राष्ट रख्षक निकले है ऐसे सौंसकार जहां के हो बहां राष्ट का आहित करने वाली राजलीत को जगह भला कैसे सहन हो सकती है यही कारण है कि कॉंग्रेस और NCP के नेता जब हमारे वीर जवानों के शौरिय पर सवाल उडाते हैं तो सबसे जादा ठेश मेरी ये सतारा की भूमी को पहुंचती है जब यह रफेल जैसे आदूनिक जहाज को लेकर अपप्रचार करते हैं तो मुझे विश्वात है कि राष्ट भक्तों की धर्ति को अपार पीड़ा होती है जब यह आर्टिकल 370 को लेकर अपपाएं फैलाते हैं तब पूरा सतारा गुश्वे से भर जाता है जब बीज सावर के जैसे राष्ट नायकों को यह बदनाम करने का प्रयास करते हैं तब सतारा का पारा साथवे आस्मान पर चड़ जाता है भाई और भाणों कॉंग्रेस और NCP के नेता जन भावनाओं को नहीं समझ पा रहा है और जिसकी सजा पिछले लोग सभा के चुनाव में पूरे देशवासी दे चुके है और इस पार भी चाए महराष्ट हो चाए हरियाना हो कड़ी से कड़ी सजा जनता जनारदन देने वाली है बलकि इस बार तो उनकी हालत और भी खसता है आप कल्पना कर सकते हैं जिस सातारा को कभी ये अपना अभेद किला माना करते थे वहां से लोगसभा चुनाव लड़ने तक की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं कभी ये सिर एंसीपी के पास लेकिन एंसीपी वालों ने पृतिवरा चरवान जी को यहां से उतरने के लिए कहा लेकिन जमीन पर जो हालाथ है उनको भापते हुए उन्होंने कहा ने भाई माप करो उन्होंने वहां से उल्टा पासा फैका और कहा कि शरद्राव क्यों नहीं मैंधर बे उतरते लेकिन शरद्राव शरद्राव है वो हवा के रूख को भली भाती जानते हैं उसके वो बड़े खिलाड़ी है और इसलिए उन्होंने साप साप इनकार कर दिया जी नहीं मेरा काम नहीं है साथ यो यह जो किस्सा मैंने आपको बताया है यह कोई सिक्रेट नहीं है बल्कि यह खुद पृत्विराज चमान जी का बयान है अपने इंटर्यू में उन्होंने यह कहा है कि यह सातारा के साथ साथ पुरे महराश में कॉंग्रेज एन्जीपी की यूती की यही एक सच्चाई बच्ची है वहाँ दलों के भीतर भी दंगल है और दोनों दलों को नेताओं और कार्यकरताओं में भी जोरों का दंगल चल रहा है वो एक दूसरे को हैस्यत बताने के लिए बिशाथ बिशा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ बाजपास शिवसेना की महायुती महराश को और महान बनाने के मिशन पर निकल पड़ी है भाई और बैनों जहां कार्यकरताओं में गठबंदन में ही बटवारा है वो महराश के समाज को एक जूट भला कैसे कर सकते इनकी राज़नीते का एक ही आधार है बाटो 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 और मलाइखा ये समस्कार छत्रप्रदीश सिवाजी के बिलकुल नहीं है उन्होंने तो समभाव और सदभाव से राश्ट सेवा का मार्ग हमको दिखाया है इसी राश्टे को बीते पाँच वर्षों में महायूती की सरकार ने ससक्त किया है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वाथ इसको हमने साथन का मुल मंत्र बनाया है साथ्यों विकास में हर व्यक्ति, हर छेत्र की भागिदारी हो हमने ये सुनिशित किया है केंद्रों राज्य सरकार ने हजारों करोड रुप्य के प्रोजेक यहां के लिए दिये है इसमें सडकों पर, हाइवे पर ही हजारों करोड रुप्य खर्च किये जा रहे है करार, गुहागर की फोर लेनिंग का काम हो, या सातारा कागल की छे लेनिंग का काम ऐसे अनेट प्रकल परवर आज काम चल रहा है वरना पहले, विकास के नाम पर कैसी राजनीती यहां पर होती थी इससे आप भली भाती परिकीत है मैं आपको पानी कहीं उदावन देता हूँ जिसके लिए इस जीले का पुर्विक छेत्रा तरस्ता रहा है नब्बे के दसक में जब महायूती की सरकार थी तब यहां पानी की समश्या को देखते हुए कुछ डेम के काम स्विक्रत हुए थे लेकिन महायूती की सरकार गई देम की वो फाइले भी दब गई 2014 के बाद केंद्र में नरेंद्र और महाराष्ट में देवेंद्र को अउसर आपने दिया पुरानी फाइले खुल गई अब सिंचाई की तमाम परियोजनाओं पर तेजी से काम चल रहा है और इसमें लक्षण राव जी नामदार की स्पुर्ति में बन रहा काटापूर योजनाओं भी उसका एक हिस्सा है बाई और बेनों महराष्ट के महंति शेद्करी समाज के नाम पर बाते और बाते बहुत किये गए उनके नाम पर नेतागिरी भी बहुतों ने चमकाई लेकिन सही माइने में सेद्करी समाज के बारे में सोचने का काम महाईूती सरकार ने ही किया है सिंचाय से लेकर कमाई तकके तमाम प्रयास हम कर रहे हैं महराज तके सभी किसान परिवारों को पी एम किसान सम्मान निधिक तकाल आप सीधा उनके खाते में पहुंच रहा है लगू किसान परिवारों खेद मद्दूरों को छोटे छोटे दुकानदारों को साथ वर्ष की आयू के बाद पैंशन की सुविधा भी तय हो चुकी है साथियों गन्ना किसानों की मुश्किलों को हल करने के लिए हर संभव कोशिष बीते पांच वर्षों में की गई है गन्ने के लाबकारी मुल्य को लागत का डेर गुणा से दिखताई किया गया है जब भी कोई समस्या हुई है हमने ये कोशिश की है कि किसानों को उनका बकाया समय पर मिले अब ये सुनिस्चित किया जा रहा है कि बकाया हो या फिर दूसरी मदर वो सीधी गन्ना किसान के बैंक खाते में ही पहुचेगी हाल में ही केंद्र सरकार ने साथ लाग मेट्रिक तन चीनी के निरियात पर छे हजार करोड रुपे से अधिकी सबसीडी देने का फैसला लिया है इतना ही नहीं हमने ये भी तै किया है कि ये सबसीडी भी सीधे गन्ना किसानों के खाते में जाए भाई और बहनों गन्ना किसानों को सिरफ चीनी के भरों से ना रहना पड़े इसलिए इतनोल के उत्पादन पर भी बल दिया जा रहा है देज भर में इसके लिए आधूनिक शेक्सरिया बनाई जा रही है हमारा प्रयास है कि आने वाले समय में पैट्रोल डीजल में करीब करीब दस प्रतिशत तक के इतनोल का उप्योग किया जा सके जैसे जैसे इतनोल की डिमान बढ़ेगी वैसे वैसे गन्ना किसानों को भी अधिक लाब मिलना तय है साथियों किसान हो जवान हो या युवा महायूति की सरकार हर वर्ग के लिए समर्पीध है समाज के हर व्यक्ति हर परिवार को सिख्षा और सरकारी सेवाओं में उचित अवसर मिले इसके लिए हमने एक के बाद एक कदम उठाए है मराथा समाज को आरक्षन हो सामान ने वर्ग के गरीब परिवारों को इतियात में पहली बार मिला हुआ आरक्षन हो ये महायूती की ही सरकार ने करके दिखाया है महायूती की सरकार का हमेशा से ये प्रयास रहा है कि किसी का सोशन ना हो किसी का हक ना मारा जाए बीते पांच वर्ष में महिला ससक्तिकर्ण को भी अबुत्पुर्वबल मिला है हमारी बहनों की सुरक्षा से लेकर सम्मान के लिए पहली बार बड़े कदम उठाए गए है सामाजिक सद्भाव की यही निती पूरे देश को पसंद आ रही है इसलिए पूरे देश का स्ने और आशिरवाद हम सब साथियों को मिल रहा है भाई और बहनों समाज में जब सद्भाव होता है तब उद्योग लगते हैं उद्यम जिल्ता बढ़ती है आज मुद्रा योजना के तहट पूरे देश में स्वरोजगार से युवाज जुड रहे हैं स्वरोजगार और रोजगार का एक बहुत बड़ा माध्यम तूरिजम है सातारा के पास तो इतना कुछ है इतना कुछ है यहां इत्यास का गवरोव भी है आज्धत्प की ताकत भी है और प्रकृति की छता भी यहां मौजूद है सर्वाज चांगली फूले आसावी तरकास पठारा तिल सर्वाज चांगला धबदबा सावा तर वैजराईचा तूरिजम की इन संभावनाओं को बढ़ाने के लिए यहां कनेक्टिविटी की स्विदिविदावों पर बल दिया जाएगा हमारा यह प्रयास रहेगा कि सातारा देश और दुनिया के हर तुरिश के पनरा बेस डेस्टिनेशन में यह हमेशा बना रहना चाहिए सातारा ने स्वच्छता के मामले में जो रिकॉर्ड बनाया है उससे भी इसमें मदद मिलने वाली है और स्वच्छता के इस अभियान के लिए मैं सबसे पहले आपको प्रणाम करता हूँ आपको बधाई देता हूँ आपका धन्यवाद करता हूँ साथियों माहराज के विकास के लिए जो भी संकल्प हमने लिये हैं वो तभी सिद्ध हो सकते हैं जब आप महायुती के उमिद्वारों को ज्यादा से ज्यादा संख्या में विजई बनाएंगे ये तभी होगा जब 21 अक्तुमर को 21 सक्तुमर को क्या है 21 सक्तुमर को क्या है और रभी बार की छुट्टी फिर दूसरे दिन सोम बार की छुट्टी दो दिन की छुट्टी तो फिर मन करेगा चलो कुछ काम पुराने बागी है कर ले लोग वोड तो देने ही वाले हैं और सिवेंद्र जी है उदेन राजे जी है तो इस बार तो बड़ा बेड़ा पार है मैं वोड दूं या न दूं मैं तो चला जाओंगा मुंबई का काम करके आ जाओंगा मेरी आपसे प्रार्थना है संडे मंडे दोनों चुट्टियां होने के बावजुद भी हम अपना पोलिंग बुथ नहीं छोड़ेंगे मेरी बात मानेंगे पक्का मानेंगे मेरी दूसरी भी एक बात है आई क्या एक काम मेरे लिए आप कर सकते हैं क्या मेरे लिए करेंगे सिवेंद्र जी और उद्रेन राजे जी अब तक जितने जादा वोट्रों से जीते हैं वो सारे रेकॉर्ड तोड़के देंगे क्या उनके ही सारे रेकॉर्ड तूटने चाहिए तो मेरी बात पूरी करोगे आप लोग मैं बड़ाबर देखूंगा रिजल्ट मुझे विश्वास है आप बहुत बड़ी ताकत लगाने वाले हैं मुझे विश्वास है आप गर-गर जाने वाले हैं मुझे विश्वास है आप लोग सभा के वोटिंग के रेकॉर्ड भी तोड़ने वाले हैं मुझे भी स्वास है, इस बार पुरूसों से महिलाएं जादा वोट करने के लिए निकलने वाली है, हर बूत मजबूत हो, अब पूरा समय, 21 तारीक शाम को मतदान पूरा हो तब तब पूरी ताकत बूत में लगाएंगे, मतदाताओं के घरों में जाएंगे, एक-एक मतदाता को लोग तंत्र के इस महा उच्छों में जोड़ने के लिए आप पूरा प्रयास करेंगे, मला माई चाहे, माजना देशा चा तुम चांदिर्धार पक्का है, आपन सारे फक्त मतदाना चा तारीके चीज बाट पाहता है, मेरे साथ बोलेंगे, मैं कहूंगा, पुना आणुया, आप बोलेंगे आपने सरकार, पुना आणुया, पुना आणुया, पुना आणुया, आप सब हमें आशिरवात देने के लिए आए, एक बार फिर, आपका मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, जय महराश्टा, भारत माता की, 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 भारत मा